नमस्कार मैं प्रीती शर्मा आज हम लिडियों में बात करेंगे कि कथक नित्व में कितने बखात की चातियां होती हैं और उनके क्या-क्या बेसिक्स पोल हैं कुछ स्टुडियम्स ने मुसे कुश्शन भी किया था कि आज कर आमारे एक्जाम चल रहे हैं तो आप जाति के बारे में कुछ पताईए जाति वेसे अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको चार-पांच लाइन में मैं नहीं ख़तम कर सकती हूं जाति को समझन कि बात करूं तो बोल जाती जो है आपका स्वर और वन इनसे मिलकर बनती हैं फोर एक्जामपल जैसे राम ने कितने अक्षण आपने योज़ किये और कितने स्वर योज़ हुए ठीक है इस हिसाब से बोलो को डिसाइड किया जाता है अगर मैं ले जाती की बात करूं तो तो, उसके बोल हैं थूम्मकित, धागेति, यस वह देखेति, इसी प्रकार से खंट चाती में जू लगु मात्रा होती है, वह होती है पांच् तक तकित तक तकित तक तकित दिन इसके बाद आती है मिश्रजाती में जो लगु बोल होते हैं लगु मात्राएं होती हैं वहां होती है साब और इसके बिसिक्स बोल है तकित तक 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 या फिर धागे न धागे तेन तागे न तागे तेन इसकी बाद संखियन जाति है जो भुल है झ्यों चील होताहे है अंग तक्क च सम्मुद्ध में यूजत तिहायां होती हैं, चलन होती हैं, लडी होती हैं, तोड़े होते हैं, टुकड़े होते हैं, तो जाती, गायन, बाधन और निर्थ, तीनों में बहुत जादा उपयोग की जाती है, अगर आपको जाती को समझना है, तो जाती को समझने के लिए सही माइने में जाती क्या है, जा और वन, इसका भी अध्यान करना बहुत ज़रूरी है, आपको separate बोल जाती का अध्यान करना पड़ेगा, आपको separate ले जाती का अध्यान करना पड़ेगा, अक्चुल में तब जाकर सही माईने में जाती समझ में आती है, केवल ये कह देना कि जातिया पास प्रकार ये यहीं प प्रैयोग प्रेयोग नहीं करते हैं, उसका संघीत में और वाधन में जादा प्रेयोग होता है। लेकिन हम अपने कत्र नित्रमें पांच प्रकार की चाथियो का प्रेयोग करते हैं, जो कि मैंने आपको समझाया है। बाकी इसके डिटेल मैं आपको दिस्क्रिप्शन वाक्स में लिख दूँगी जाती की लगू मात्रा कितनी होती हैं, दूसरी चीज किस तालबदिती को हम आजकल यूज कर रहे हैं, और कितने मिशन से जाती बनी हैं, उसके बेसिक्स पोल कितनी हैं, उनका वाइं क्या है, यह मैं सब कुछ में डिक्स्रिक्शन वाक्स में दे दूँगी, फिर भी आपकर कोई कुश्चन है, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, धन्यवाद